नमस्कार साथियों, एक बार फिर मैं दीपंकर समद्दार, चार्टर्ड अकाउंटेंट, आपका दोस्त और business growth associate. Chit fund company क्या होता है? chit fund company कहीं पैसा लेकर भागने वाली कंपनी तो नहीं होती। क्या chit fund company legal होती है? क्या ये गवर्नमेंट की कंपनी हो सकती है या फिर प्राइवेट कंपनी हो सकती है? ये कितना सिक्योर है, इसमें फायदा है कि नहीं है, ये करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, आज मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहली बात ये कि जैसे शारदा chit fund company थी, वो chit fund company actually chit fund company नहीं थी, शारदा कंपनी थी, उसको chit fund company बोला गया। और कंसेप्ट ये आ गया सबके दिमाग में, chit fund मतलब ज्यादा पैसे रिटर्न देता है और पैसे लेकर भाग जाता है, ये chit fund का कंसेप्ट हो गया। शारदा कंपनी को ये कहा गया कि 2011-12 में सेबी ने बोला कि आप हमसे रिलेवेंट अप्रूवल लीजिए और हमको डिस्क्लोज करिए आप क्या कर रहे हो। तो जब डिस्क्लोजर किया तब पता चला कि भैया वहां पर लॉसेस बहुत ज्यादा हैं और उनके खर्चे भी बहुत ज्यादा हैं, कमीशंस बहुत ज्यादा हैं और फाइनली जो आ रहे हैं पैसे उसका जो यूटिलाइज करके जितना इनकम होना चाहिए वो नहीं हो रहा है। और इसी कारण से बाकी और भी बहुत सारे कारणों को मिलाकर वो कंपनी को बंद किया गया। लेकिन वो एक कंपनी केवल एग्जांपल है, ऐसे लाखों कंपनियां आती हैं और उसके बाद चले जाती है। लेकिन ये chit fund नहीं है sir. Chit fund company exactly क्या होता है मैं आपको बताता हूं। तो सबसे पहले थोड़ा सा हिस्ट्री में चले जाते हैं। 1930 में केरला के लगभग 30 बैंक्स ने ये चिट का काम स्टार्ट किया और 1969 में केरला स्टेट फाइनेंस एंटरप्राइज, जिसको केरला चिट्टी भी कहते हैं, वो स्टार्ट हुआ और उसके बाद नेक्स्ट कर्नाटका में हुआ और कुछ स्टेट्स में फिर आगे बढ़ा। लेकिन क्या ये chit fund सही है, फायदेमंद है? यस और नो। बहुत ज्यादा फायदेमंद है, क्योंकि केरला में जब स्टार्ट हुआ तो केवल 2 लाख रुपए से स्टार्ट हुआ था और फाइनली उसके बाद में Registration करने के बाद जब वो काम करना चालू किया उन्होंने तो 5000 करोड़ तक भी उन्होंने बिजनेस किया है। कुल मिलाकर ये कि ये chit fund का फायदा बहुत ज्यादा लोगों को मिला और कारण क्या था, यहां पर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन था। तो मैं आपको बता दूं कि chit fund दो तरीके के होते हैं, एक गवर्नमेंट वाले chit fund और एक नॉन गवर्नमेंट वाले chit fund. तो गवर्नमेंट वाले chit fund कौन से हैं, जो गवर्नमेंट से रजिस्टर्ड हो या बैंक का बैकअप हो या गवर्नमेंट का बैकअप हो, राइट। दूसरा नॉन गवर्नमेंट मतलब जो प्राइवेट चिट, chit fund है, जो कि प्राइवेटली काम करते हैं, जिसको चिट्टी भी बोलते हैं, chit fund भी बोलते हैं, चिट पॉट भी बोलते हैं, नाम कुछ भी हो सकता है स्टेट के हिसाब से। तो ये प्राइवेट लोग भी इसको ऑर्गेनाइज करते हैं। जो इस पूरे चिट को ऑर्गेनाइज करता है उसको ऑर्गेनाइजर कहते हैं या फिर चिट मैनेजर कहते हैं, राइट। तो मैंने आपको दो बताया, एक गवर्नमेंट का और एक नॉन गवर्नमेंट का। अब नॉन गवर्नमेंट में दो भाग है, एक रजिस्टर्ड और एक अनरजिस्टर्ड। रजिस्टर्ड अगर है गवर्नमेंट से तो फिर वो रजिस्टर्ड chit fund हो गया, और दूसरा जो कहीं से रजिस्टर्ड नहीं है वो अनरजिस्टर्ड हो गया। अब ये जो रजिस्टर्ड है इसको दो पार्ट में लेते हैं। सबसे पहला पार्ट है जो बड़ी कंपनीज है, जैसे श्रीराम है, right, Shriram group of companies है। अगर ये चिट जो इशू करती है वहाँ पर रिस्क कम रहता है, क्योंकि ये कंपनी के जो पोर्टफोलियो बहुत बड़ा है, इनके काम भी पूरे बहुत सारे हैं जिसमें इनको प्रॉफिट होता है और यहाँ पर पैसे डूबने के चांसेस कम रहेंगे। दूसरा, रजिस्टर्ड तो है लेकिन छोटी-छोटी कंपनियाँ हैं, तो यहाँ पर असुविधा होती है, गारंटी नहीं होती और बैकअप का ठिकाना नहीं रहता। और चौथा, अनरजिस्टर्ड है तो बहुत ज्यादा अनसिक्योर्ड है। लेकिन मैं आपको बता दूँ पूरे इंडिया में अनरजिस्टर्ड वाले ही ज्यादा चलते हैं। तो हम लोग को इसके बाद ना इसका मॉडल समझना पड़ेगा कि बिजनेस मॉडल क्या है ये, जिसमें मेंबर्स को क्या फायदा होता है या फिर जो चिट चलाता है उसको क्या फायदा होता है। सबसे पहली बात, मेंबर जो रहते हैं वो एग्जाम्पल ले लेते हैं कि हर महीने दस हजार रुपए वो जमा करते हैं, एक बीस लोग हैं तो इसका मतलब हो गया बीस लोग इंटू दस हजार, इसका मतलब दो लाख रुपए हर महीने जमा होंगे और बीस लोग हैं तो ये बीस महीने तक चलने वाला प्रोग्राम है। अब जो ऑर्गेनाइजर या फंड मैनेजर है वो क्या करता है कि ये सारे लोगों को मैनेज करता है, उनको गारंटी देता है, बोलता है कि भैया मैं सारी चीजें कर रहा हूं, आप आराम से पेमेंट करिए। तो सपोज करिए पहले महीने में सारे लोगों ने दस हजार दिया तो कितने आ गए, दो लाख रुपए आ गए। अब ये दो लाख रुपए आने के बाद में, क्योंकि ये पहला महीना है तो पूरे बीस लोगों को चांस मिलेगा बिड करने के लिए कि ये दो लाख रुपए आपको चाहिए तो कितने में चाहिए, जितना कम बिड होगा सबसे कम बिड वाले को दिया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल दो लाख रुपए प्राइस हो गया। अब एक ने बोला सर मैं एक लाख नब्बे हजार रुपए में ये बिड लेना चाहता हूं, दूसरा बोलता है एक अस्सी में, तीसरा बोलता है एक सत्तर में, और एक लाख पचास हजार रुपए में फाइनल हो जाता है। तो one lakh fifty thousand rupees में किसी ने उस पूरे महीने के पैसे को उठा लिया, एक लाख पचास हजार रुपए उसको मिल गए। अब बचा कितना, पचास हजार रुपए। ये पचास हजार रुपए का क्या होगा, सबसे पहली बात ये, जितना भी फंड होता है, जैसे दो लाख है उसका पांच परसेंट या दस परसेंट, पांच परसेंट से दस परसेंट के बीच में जो मैनेजर होता है, चिट मैनेजर, वो अपना कमीशन लेता है। तो सपोज करिए पांच परसेंट है तो ये जो दो लाख रुपए है उसका पांच परसेंट कितना होता है, दस हजार रुपए। ये दस हजार रुपए कौन रखने वाला है, ये जो चिट का जो ऑर्गेनाइजर है वो रखने वाला है। अब बचत कितनी हुई थी, दो लाख जमा हुआ था, डेढ़ लाख वो लेकर चला गया, दस हजार कहाँ चले गया, मैनेजर के पास, तो चालीस हजार रुपए बच गए। अब ये चालीस हजार रुपए जो है वो हर एक मेंबर में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, बीसों मेंबर में, ठीक है। इसका मतलब ये हो गया फोर्टी थाउजेंड डिवाइडेड बाई अगर मैं ट्वेंटी करूँगा, हर मेंबर को सेविंग हो गया। अब इसी तरीके से नेक्स्ट मंथ आएगा, लेकिन नेक्स्ट मंथ में खास बात ये होगी कि जिसने पहले बिड किया उसको वापस से बिड करने का मौका पूरे बीस महीने तक नहीं मिलेगा। तो सेकंड मंथ में जो जो बिड कर लेगा, जीत जाएगा, उसको बिडिंग से बाहर कर देंगे अगले बिडिंग में। तो अगले महीने नाइनटीन लोग बिड करेंगे, उसके बाद वाले महीने एटीन लोग बिड करेंगे, और ऐसे करते करते जो आखिरी महीना रहेगा वो पैसे डायरेक्टली पूरे मिल जाएँगे किसको, जिसने कभी बिड किया ही नहीं या बिड करके कभी जीता ही नहीं। अब ये जानते हैं कि लोग किस समय कम बिडिंग करते हैं। दो लाख को डेढ़ लाख में बिडिंग करने का जरूरत क्या है? जितने भी मेंबर्स हैं वो सारे मेंबर्स बैंक से भी कई बार लोन लिए हुए रहते हैं, कहीं से भी पर्सनल लोन मिलता है वो भी लिए रहते हैं, मार्केट से भी लिए रहते हैं, लेकिन उसके अलावा भी बहुत सारी जरूरतें रहती हैं जो अचानक आती है, जिसको फुलफिल करने के लिए किसी भी वैलिड सिस्टम से अगर जाएंगे तो वहां पे फंस जाएंगे, बैंक वाला लोन में टाइम लगा देगा, हो सकता है दे ही ना, प्राइवेट फाइनेंस वाला हो सकता है आपका लोन चल रहा है वो भी पैसे दे ही ना। उस समय ये जो chit fund वाला जो ऑर्गेनाइजेशन रहता है वहां पर जाकर वो पैसे की बिडिंग करता है, कम बिडिंग करने का प्रयास करता है अगर उसका इमरजेंसी ज्यादा है, जिसकी जरूरत कम रहेगी उसके बाद भी पैसे मांग रहा है तो फिर वो कम बिडिंग नहीं करेगा, वो रीजनेबल डाउन बिडिंग करेगा। लेकिन जिसकी जरूरत बहुत ज्यादा है वो ज्यादा से ज्यादा कम करते जाएगा, बोली लगाते जाएगा ताकि उसी को वो पैसे मिले और वो इमीडिएट उसको इस्तेमाल करके अपने प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर पाए, और अगर उसके बाद पैसे बचेंगे तो इन्वेस्ट कर लेगा और उस पर भी वो कुछ इनकम कमाने की कोशिश करेगा ताकि लॉसेस कवर हो सके, और जरूरत के समय उसका काम हो गया तो उसकी गुडविल भी बनी रह जाएगी। इसीलिए लोग कम से कम बिडिंग करते जाते हैं, राइट। अब इंपॉर्टेंट प्रश्न ये है कि क्या हम लोगों को इसको बिजनेस मान लेना चाहिए या फिर यहाँ पर पैसा इन्वेस्ट करना मजेदार है, और यहाँ पर कितना परसेंट इनकम आता है। सबसे पहली बात बता दूं, हर महीने अगर एक परसेंट भी इनकम आ रहा है, एक से दो परसेंट, तो साल भर में आपका दस परसेंट से लेके बीस परसेंट तक भी जा सकता है, अठारह बीस परसेंट आराम से जा सकता है। बिडिंग जितनी डाउन होगी उतना फायदा होता रहेगा। ऑर्गेनाइजर तो पैसे कमाएगा ही क्योंकि गारंटी दे रहा है, लेकिन मेंबर्स को भी रेगुलर प्रॉफिट होता है, उसका एनुअलाइज्ड रिटर्न दस परसेंट से बीस परसेंट के अंदर में आराम से जा सकता है। लेकिन आप इसको रेगुलर इनकम का जरिया मत मानो, अगर ये गवर्नमेंट वाला नहीं है तो फिर आपको सोच समझ के रहना पड़ेगा और इसके बेसिस पे आप अपने बड़े इन्वेस्टमेंट्स मत करिएगा। ये इमरजेंसी रिक्वायरमेंट जब भी रहे तो ये ये पैसे हम लोग को मिलने का जुगाड़ बना रहे, और अगर हम लोग को बीच में जरूरत नहीं पड़ी तो हम लोग को फायदे के साथ तो वैसे भी हमारा पूरा पैसा मिल जा रहा है, इसके लिए आप ये काम कर सकते हो, लेकिन इन्वेस्टमेंट के नजर से मत करिए, बिजनेस के नजर से मत करिए। अब इंपॉर्टेंट चीज में आते हैं, Registration. ये एनबीएफसी है, मैं क्या बता रहा हूं, ये एनबीएफसी कंपनी है, लेकिन आरबीआई ने इसको छूट दिया हुआ है। इसके लिए अलग से मैं वीडियो बनाने वाला हूं Registration का। अगर आप नीचे कमेंट लिखते हो Registration ऑफ chit fund या खाली Registration लिख देते हो, मैं अलग से वीडियो जरूर बनाने वाला हूं। तो दोस्तों बिजनेस अगर करना है तो बिजनेस के सारी जानकारी होना चाहिए, पैसे इन्वेस्ट करना है तो उसकी जानकारी होना चाहिए। हमारा विश्वास है कि आप लोग जागरूक हैं और हम लोग हमेशा मेहनत करते रहेंगे आप लोगों को बड़ी इंपॉर्टेंट जानकारी देने की, और आपके जो कमेंट होते हैं वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, उसके बेसिस पे मैं लगातार वीडियो बनाते रहता हूं और आप लोगों की हमेशा मदद करना हमारा मिशन है। तो बने रहेगा मेरे साथ। आपका दिन जबरदस्त और शुभ हो।